नमस्कार। ये देव वृक्ष हमारे जीवन में कितने उपयोगी हैं, इससे सभी अवगत हैं। इन देव वृक्षों का वर्णन करते हुए तुलसीदास जी ने रामचरितमानस के उत्तरकांड में तीन वृक्षों पर विशेष रूप से प्रकाश डाला है। आम, पीपल और पाकड़। इन तीन वृक्षों का महत्व वो बता रहे हैं कि इन तीनों वृक्षों के पास अगर हम बैठकर विभिन्न तरह की साधनाएँ करते हैं तो ये जल्दी फलीभूत होती है। जैसे आम वृक्ष के नीचे बैठकर अगर हम मानसिक रूप से भगवान की पूजा करते हैं, मन से ही उनका षोडशोपचार, जल, पुष्प, फल, दूध आदि अर्पण करते हैं तो इसका विशेष लाभ मिलता है। और पाकड़ इस वृक्ष के नीचे बैठकर अगर हम जप करते हैं, कोई यज्ञ करते हैं तो हमारी साधनाएँ बहुत जल्दी सफलभूत होती हैं। अपनी आध्यात्मिक उन्नति के लिए इस तरह की साधनाएँ इन वृक्षों के नीचे बैठकर करना बहुत लाभप्रद होता है। अगर हमारा ध्यान नहीं सकता है, ध्यान करने की प्रक्रिया में हम अगर पीपल के वृक्ष के नीचे बैठकर ध्यान लगाते हैं तो बहुत जल्दी सकता है। इससे ध्यान लगाने में बहुत सुविधा होती है और बहुत जल्दी हम सफल होते हैं। तो इस तरह इन वृक्षों का प्रयोग कर, उनके नीचे बैठकर साधनाएँ कर हम अपना लौकिक परलौकिक दोनों तरह का लाभ उठा सकते हैं। बैठने मात्र से हमें भरपूर रूप से ऑक्सीजन मिलेगा। तो धन्यवाद मेरी बातों को सुनने के लिए। बहुत बहुत।